santan saptami 2024 kab hai? santan saptami 2024 में जाने पूजा, शुभ मुहूर्त, पूजा विधि व भोग। Hello everyone, welcome back to my channel kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन से प्रेस जरूर कर लें ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। santan saptami 2024 kab hai? santan saptami 2024 में जाने पूजा, शुभ मुहूर्त, पूजा विधि व भोग। संतान सप्तमी का महत्व। हिंदू धर्म में भाद्रपद मास का विशेष महत्व माना जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्रपद मास में भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था, इसलिए भाद्रपद मास में भगवान श्री कृष्ण का पूजन किया जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार संतान प्राप्ति हर वर्ष भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को मनाई जाती है, जिसे ललिता सप्तमी, अनंत सप्तमी के नाम से भी जाना जाता है। ये व्रत संतान प्राप्ति के लिए रखा जाता है। ऐसी मान्यता है कि संतान प्राप्ति के दिन पुत्रवती महिलाएं अपने पुत्रों की मंगल कामना के लिए, उनकी सुख समृद्धि के लिए और उनकी उन्नति के लिए भगवान विष्णु, भगवान शिव व माता पार्वती का पूजन करती हैं। तो वहीं कुछ महिलाएं पुत्र प्राप्ति के लिए भी संतान सप्तमी का व्रत रखती हैं। इस व्रत को संतान सातें के नाम से भी जाना जाता है। संतान सप्तमी का व्रत माता, पिता या अन्य कोई भी स्त्री और पुरुष रख सकते हैं। आइए जानते हैं साल 2024 में santan saptami vrat kab hai, पूजा का शुभ मुहूर्त कब है, पूजा विधि क्या है और संतान सप्तमी दिन क्या करना चाहिए। santan saptami vrat puja vidhi, santan saptami 2024 पूजा विधि। अब santan saptami vrat की पूजा विधि को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। संतान सप्तमी के दिन सभी व्रती महिला सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करके साफ कपड़े पहनकर व्रत का संकल्प ले। इसके बाद भगवान शिव माता पार्वती के सामने हाथ जोड़कर पुत्र की मंगल कामना के लिए विनती करती हैं। फिर पूजा के लिए घर में किसी जगह को साफ करके एक चौकी रखें और उस पर चौकी पर लाल कपड़ा बिछाकर भगवान शिव की मूर्ति या चित्र स्थापित करें। फिर पूजा के लिए कलश की स्थापना करें और कलश के ऊपर स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं और उस पर आम के पत्ते आदि रखकर ऊपर से नारियल रखें। फिर गाय के घी का दीपक जलाकर इसके बाद भगवान शिव जी को मौली, अक्षत, चंदन, फूल, पान, सुपारी आदि चढ़ाएं और खीर पूरी गुड़ से बनाए मिठाई मीठे पुए का भोग लगाएं। फिर santan saptami vrat की कथा सुने या फिर सुनाएं और अंत में भगवान शिव व माता पार्वती की आरती करके पूजा का समापन करें और पूजा करने के बाद भोजन ग्रहण कर सकते हैं।
santan saptami vrat के दिन क्या करना चाहिए? santan saptami 2024 क्या करें? हिंदू धर्म में santan saptami vrat का विशेष महत्व है। इस व्रत में व्रती महिलाओं को कुछ विशेष बातों का हमेशा ध्यान रखना चाहिए। संतान प्राप्ति के दिन सभी व्रती महिलाएं पुआ का भोग लगाती हैं और उसी को खाकर व्रत का पालन करती हैं। इसके अलावा सभी व्रती महिलाओं को कुछ भी नहीं खाना चाहिए। संतान प्राप्ति के दिन सभी व्रती महिलाएं भगवान विष्णु, भगवान शिव और माता पार्वती का पूजन करती हैं। ऐसी मान्यता है कि जो भी किसी महिला को पुत्र नहीं है उस महिला को santan saptami का निर्जला व्रत जरूर करना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि santan saptami के दिन जो महिला भगवान भोलेनाथ को सूती डोरा अर्पित करके santan saptami की कथा सुनती हैं और कथा समाप्त होने के बाद उस डोरे को अपने गले में पहनती हैं तो उसे संतान सुख की प्राप्ति होती है। santan saptami के दिन जो भी व्रती महिला निर्जला व्रत रखकर शाम के समय गुड़ से बनी सात पूरी का भोग लगाती है तो उसके पुत्र की दीर्घ आयु होती है और उसके पुत्र की तरक्की होती है। santan saptami के दिन जो भी महिलाएं भगवान सूर्यदेव को जल का अर्घ देती हैं और भगवान शिवजी को 21 बेलपत्र और माता पार्वती सूखा नारियल चढ़ाती हैं तो उस महिला को संतान की प्राप्ति होती है। संतान सप्तमी पूजा मुहूर्त, santan saptami 2024 शुभ मुहूर्त। अब पूजा करने का शुभ मुहूर्त भी जान लेते हैं जो इस प्रकार है। अब आपको बता दें कि साल 2024 में santan saptami 10 सितंबर दिन मंगलवार को मनाई जाएगी। भाद्रपद मास की सप्तमी तिथि शुरू होगी 9 सितंबर 2024 को रात्रि नौ बजकर तिरपन मिनट पर। भाद्रपद मास की सप्तमी तिथि समाप्त होगी 10 सितंबर 2024 को रात्रि ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये santan saptami vrat video? Please comments करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.